हेलो दोस्तों, आप सभी लोगों का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल पे। आज हम देखेंगे पर्यावरण के कुछ महत्वपूर्ण प्रश्न जो कि परीक्षा में आ सकते हैं टेट, सुपर टेट के पेपर में। तो शुरू करते हैं हम लोग पर्यावरण के कुछ क्वेश्चन। पहला क्वेश्चन है, भौतिक तथा जैविक संसार जहाँ कोई रहता है उसे कहते हैं। जहाँ पर भी जैविक भौतिक की बात की जाए, उससे घिरे हुए संसाधन की बात की जाए, वहाँ क्या होगा? हमारा पर्यावरण। पर्यावरण जो है जैविक तथा अजैविक संसार से घिरा हुआ है, इसे क्या कहते हैं? पर्यावरण कहते हैं। तो यहाँ पर हमारा क्वेश्चन क्वेश्चन का आंसर जो हो जाएगा ऑप्शन एक, पर्यावरण। दूसरे क्वेश्चन पे आते हैं, वह कौन सा जरूरी कारक है जो विभिन्न भिन्न भिन्न क्षेत्रों में भिन्न भिन्न पर्यावरण उत्पन्न करता है? यहाँ देखते हैं जो मानव की कृत्य होते हैं, जो मानव की क्रियाकलापें होती हैं, वो अनेक दशाओं में अनेक पर्यावरण की स्थिति उत्पन्न कर सकते हैं। जैसे कि हम लोग एसी लगा लेते हैं तो उसका पर्यावरण दूसरा हो जाता है। हम वैसे खुले में कुछ नहीं लगाते, एसी वगैरह कुछ नहीं लगाते, तो हमारा वहाँ पर्यावरण दूसरा दूसरा रहता है। इसलिए सबसे इम्पोर्टेंट यहाँ पर ये बनता है कि हमारा जो मानव क्रियाओं का प्रभाव जो पड़ता है वो पर्यावरण में भिन्न भिन्न पर्यावरण उत्पन्न कर सकता है। तो यहाँ ऑप्शन जो दूसरा है वो सही हो जाएगा। तीसरे क्वेश्चन पे आते हैं, पचास से साठ किलोमीटर तक का वायुमंडल में उपस्थित गैस। ये जो हमारा पचास से साठ किलोमीटर का रेंज का वायुमंडल है, इसमें जो है समताप मंडल बिलोंग करता है। इसलिए समताप मंडल का जो ऊपरी हिस्सा होता है उसमें पाया जाता है ओजोन परत। इसलिए ये समताप मंडल के ऊपरी भाग को ओजोन परत कहते हैं। इसलिए इसमें जो है अधिकतर गैसें क्या होंगी? ओजोन पाई जाएंगी। ठीक, तो यहाँ पर ऑप्शन दूसरा सही हो जाएगा। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर चार। क्वेश्चन नंबर चार है, पृथ्वी की अनुमानित आयु। अनुमानित आयु निकालने के लिए हम अनेक उपकरणों का प्रयोग करते हैं। इसलिए यहाँ पर जो मेजरमेंट किया गया है पृथ्वी की आयु का, अनुमानित आयु का, वह है पाँच करोड़ वर्ष। यहाँ पर ऑप्शन एक सही हो जाएगा। अब हम चलते हैं अगले क्वेश्चन पर। मुख्य कारक का नाम जो प्रदूषण उत्पन्न करता है।
पर्यावरण प्रदूषण करने के लिए सबसे इम्पोर्टेंट जो होता है मनुष्य और सभी जो गैसें होती हैं, यहाँ पर जैसे पहला ऑप्शन है समुद्री जीव और जानवर और नाइट्रोजन, ये सभी पर्यावरण को मेंटेन रखते हैं। इनमें पर्यावरण प्रदूषण में इनका ज़्यादा योगदान नहीं रहता है। यहाँ पर जो मनुष्य है, मनुष्य अपनी क्रियाकलापों से पर्यावरण को अधिक प्रभावित करता है। अब चलते हैं हम छठे नंबर क्वेश्चन पे, जैव अनिम्नीकरणीय पदार्थ का नाम क्या है? जैव निम्नीकरणीय पदार्थ मतलब हम आगे समझेंगे, आगे क्वेश्चन नंबर आगे है उसको हम समझेंगे। यहाँ पर जो रेडियोधर्मी कचरा है जो है जैव निम्नीकरणीय पदार्थ में आता है और पॉलीथीन, प्लास्टिक ये सब नहीं आते हैं अनिम्नीकरण में। जो यहाँ ऑप्शन दूसरा रेडियोधर्मी कचरा है वो सही हो जाएगा। अब चलते हैं हम अगले क्वेश्चन पर, क्वेश्चन नंबर सात पे। क्वेश्चन नंबर सात, ओजोन परत के ऊपर आयन की परत है जो छोड़ती है। आयन आयन जो वायुमंडल का ऊपरी हिस्सा है, वायुमंडल के नीचे जो हमारा ओजोन परत है, ओजोन परत में अनेक रेडियो एक्टिव पदार्थ रहते हैं, वहाँ से हमारे रेडियो किरणें निकलती रहती हैं। इसलिए वहाँ से जाना जाता है कि ये परत जो आयन मंडल है, आयन मंडल से हमेशा रेडियो किरणें निकलती रहती हैं, इसलिए हमारा ऑप्शन तीसरा जो सही हो जाता है। एक्सरे वहाँ से नहीं निकलते और रक्त भी वहाँ से नहीं निकलता, तो वहाँ से रेडियोधर्मी पदार्थ होते हैं, इसलिए वहाँ से रेडियो किरणें निकलती हैं। अगले क्वेश्चन पे हम चलते हैं। आठवां क्वेश्चन, हवा तथा पानी का प्रदूषण है। जो हवा और पानी के प्रदूषण क्या कहलाता है? हमारे हवा और प्रदू-, हवा पानी के प्रदूषण जब होता है उससे क्या प्रभावित होता है? रेडियो क्षय, रेडियोधर्मी क्षयकरण ये नहीं होगा। दूसरा ऑप्शन औद्योगिक अपशिष्ट पदार्थ। औद्योगिक अपशिष्ट पदार्थ उद्योगों के कारण जो हम मिलों से निकले हुए कचड़े, उसकी बदबू जो कचड़े होते हैं पानी में जाके मिलता है, जो कि हमारे पानी को प्रदूषित करता है। उसकी जो गंध होती है वो हमारे इन्वायरमेंटल उससे निकली गैस हमारे वायुमंडल को प्रदूषित करता है। इसलिए यहाँ औद्योगिक अपशिष्ट पदार्थ जो है हमारे हवा और पानी का प्रदूषण होता है, इसलिए जो है ऑप्शन दूसरा है वो सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं। मनुष्य है एक, आप लोग जानते हैं यहाँ ऑप्शन नंबर एक सर्वाहारी है। सर्वाहारी वो होते हैं जो मांसाहारी और शाकाहारी दोनों होते हैं, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर पहला सही हो जाएगा।
अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, क्वेश्चन नंबर दस। जंगलों की पूर्ति का बड़ा कार्यक्रम होता है, जो हमारे जंगलों की आपूर्ति का सबसे बड़ा कारण शिल्पी कल्चर है, जो कि वनों की कटाई से संबंधित होता है, वनों की पूर्ति के लिए संबंधित होता है, इसलिए यहाँ पर ऑप्शन नंबर एक सही हो जाएगा। अगले क्वेश्चन पे चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ग्यारह। निम्नलिखित में अजैविक पर्यावरण के दो घटक हैं। अजैविक पर्यावरण की बात आ गई है। जैविक पर्यावरण में हमारे जैविक जो भी हैं, पेड़ पौधे इत्यादि सभी आते हैं। यहाँ पर जो अजैविक की बात की गई है तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर तीसरा हवा तथा पानी, ये सही हो जाएगा। अब हम अगला क्वेश्चन देखेंगे। वह अपशिष्ट पदार्थ जो पृथ्वी में रहता है तथा जिसका उपयोग नहीं हो सकता है, वहाँ पर पिछले हम क्वेश्चन देख चुके हैं। हमें ऐसा क्वेश्चन नंबर सिक्स था जो अनिम्नीकरण अपशिष्ट पदार्थों से संबंधित था, वहीं पर यहाँ ऑप्शन सही होगा। क्वेश्चन नंबर बारहवें का जो ऑप्शन नंबर एक है, ऑप्शन नंबर दो है अनिम्नीकरणीय पदार्थ है, वही हमारा सही होगा। और ऑप्शन नंबर तेरह है, क्वेश्चन नंबर तेरह है, वनों की कटाई का कारण होता है। यहाँ पर भूमि की कटाव से हमारे वनों की कटाई का कारण एक हो सकता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे हम, क्वेश्चन नंबर चौदह। सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को निम्नलिखित में से किस द्वारा सोखा जाता है? आप सभी लोग जानते हैं समताप मंडल जो होता है हमारे वायुमंडल का, उसका जो ऊपरी परत होता है वो ओजोन परत होता है, वही हमारे सूर्य से आने वाली पराबैंगनी किरणों को रोकता है पृथ्वी पर आने के लिए। जो हमारा पृथ्वी का कंबल कहा जाता है वो ओजोन परत को है, जो कि समताप मंडल में पाया जाता है। ये भी क्वेश्चन कई बार पूछा गया है कि ओजोन परत किस वायुमंडल किस वायुमंडल की परत में पाया जाता है, वो है समताप मंडल में ओजोन परत पाया जाता है। अब क्वेश्चन नंबर हम पंद्रह देखेंगे। आम कीड़े मार दवाइयाँ कौन सी हैं? जो आम कीड़े होते हैं उनको मारने के लिए डीडीसी तथा बीएचसी दवा कामयाब होती है। यहाँ नीला थोथा है जो कि हमारे खेतों में छिड़का जाता है और पोटेशियम नाइट्रेट दिया है। इसमें जो ऑप्शन नंबर एक है वो सही होगा।
अब क्वेश्चन नंबर सोलह देखेंगे। सिल्वी कल्चर कार्यक्रम है, आप लोगों ने अभी पहले देखा, वनों की पूर्ति के लिए क्या कहते हैं? सिल्वीकल्चर। यहाँ उसका रिवर्स क्वेश्चन दे दिया है। सिल्वीकल्चर कार्यक्रम, सिल्वीकल्चर कार्यक्रम जो है वनों की पूर्ति के लिए किया गया है। क्वेश्चन नंबर सत्रह, वायुमंडल फैला हुआ है पंद्रह किलोमीटर तक, पंद्रह किलोमीटर से साठ किलोमीटर तक, तक धरती से साठ किलोमीटर तक, साठ से ज़्यादा किलोमीटर तक। तो हमारा जो वायुमंडल है वो समताप मंडल तक फैला हुआ है, जो कि नियर अबाउट साठ किलोमीटर तक है। तो हमारा जो ऑप्शन नंबर तीसरा है, धरती से साठ किलोमीटर तक, यही ऑप्शन सही होगा। अगला क्वेश्चन हम देखते हैं, क्वेश्चन नंबर अट्ठारह, हवा में स्वतंत्र ऑक्सीजन आती है। जो हमारे पर्यावरण में स्वतंत्र ऑक्सीजन आती है वो आती है प्रकाश संश्लेषण के समय पर पौधे से। पौधे जो होते हैं हमारे कार्बन डाइऑक्साइड को लेते हैं और शुद्ध ऑक्सीजन, स्वतंत्र ऑक्सीजन देते हैं। यहाँ जो पहला ऑप्शन दिया है ऑक्सीजन के विच्छेदन से, ऑक्सीजन का यदि हम विच्छेदन करेंगे तो उससे हमें नवजात ऑक्सीजन मिलेगा, लेकिन वो स्वतंत्र ऑक्सीजन नहीं रहेगा, जो कि ऑक्सीजन का एक अणु रहेगा। तीसरा आप ऑप्शन दिया हुआ है पानी के वाष्पों का अपघटन से। पानी के पानी के वाष्पों का अपघटन करने पर भी हमें स्वतंत्र ऑक्सीजन नहीं मिलेगा। वाष्पों का अपघटन करने से हमें ऑक्सीजन के एक नवजात अणु मिलेंगे और हाइड्रोजन के एक अणु मिलेंगे। इसलिए ऑप्शन नंबर जो दूसरा है, प्रकाश संश्लेषण के समय पौधे से जो हमें मिलता है ऑक्सीजन, वो स्वतंत्र ऑक्सीजन रहता है। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे उन्नीस, कौन सी गैस अधिक जहरीली है? यहाँ जो ऑप्शन में दिया है carbon monoxide, carbon dioxide, oxygen, nitrogen. यहाँ जो सबसे खतरनाक गैस होती है कार्बन मोनोऑक्साइड, जो कि गला घोटू के नाम से भी जाना जाता है इस गैस को, कार्बन मोनोऑक्साइड गैस को, ये सबसे जहरीली गैस है। अगला क्वेश्चन हम देखेंगे, क्वेश्चन नंबर बीस, कौन सा रोग ऊतकों की अनियंत्रित वृद्धि के कारण होता है? कैंसर। कैंसर में होता क्या है? कैंसर में ऐसा होता है कि कोशिकाएं बहुत तेज बढ़ने लगती हैं और वो अविकृत अविकृत हो जाती हैं, इसलिए ऊतकों का जो निर्माण होता है वो कोशिकाओं के मिलने से होता है। कई कोशिकाओं को मिलाकर ऊतक जब बनते हैं उसका अनियंत्रित विकास हो रहा है, जिसे वहाँ पर अविकृति उत्पन्न हो जाती है, जिसे क्या कहते हैं? कैंसर। क्वेश्चन नंबर अगला देखेंगे इक्कीस नंबर, पौधे तथा जानवर बनाते हैं। पौधे और जानवर जो होते हैं वो जैविक पर्यावरण को बनाते हैं।
जैविक मतलब पेड़ पौधे से संबंधित है जैविक पर्यावरण। और क्वेश्चन नंबर अगला बाईस देखेंगे, पृथ्वी के नीचे पानी की सतह कहलाती है। जो नीचे की सतह है, पानी पृथ्वी के नीचे की जो सतह है उसे क्या कहते हैं? वाटर टेबल कहते हैं। ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। धरती के नीचे पानी की सतह कहलाती है वाटर टेबल, वाटर लेवल नहीं। ठीक है, इस क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे। अगला क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर तेईस, तेल की पानी पर पतली तह होती है, क्या कहलाती है? जो पानी पे जब तेल डाल दिया जाता है तो उस पर पानी की झिल्ली बन जाती है, तो उसको क्या कहते हैं? ऑयल स्लिक कहते हैं। इसको नाम दिया गया है ऑयल स्लिक। अगले क्वेश्चन पे चलेंगे। क्वेश्चन नंबर छब्बीस, इनमें से कौन सा खतरनाक बीमारी जिसका इलाज नहीं होता? जो इसमें दिया गया है टीबी और मलेरिया, इसका इलाज है हमारे पास। जो कैंसर और एड्स बीमारियां हैं, इसका इलाज अच्छे तरीके से नहीं हो पाता, इसका इलाज नहीं है ठीक तरीके से हमारे। तीसरा दिया है बेरी बेरी तथा कालाजार रोग, जिसकी हमें इलाज की इलाज उपलब्ध है, इसलिए इसमें ऑप्शन क्वेश्चन नंबर चौबीस का जो ऑप्शन नंबर दूसरा है वो सही होगा। कैंसर और एड्स के इलाज नहीं उपलब्ध है। क्वेश्चन नंबर पच्चीस, शराब दिमाग का संतुलन को क्या करती है? आप लोग जानते हैं शराब पीने से दिमाग का संतुलन घट जाता है, जिससे हमारा शरीर काबू में नहीं रहता है, हमारा संतुलन बिगड़ जाता है। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर छब्बीस, प्रदूषक जो वर्षा के पानी में घुलकर अम्लीय वर्षा का कारण बनाती है। इस अम्लीय वर्षा के कई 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 ऑक्साइड जो है जिम्मेदार होते हैं, कई अम्लें जिम्मेदार होती हैं। ऑक्सीजन पहला ऑप्शन है ऑक्सीजन जो कि नहीं है, नाइट्रोजन ऑक्साइड जो कि नहीं है, कार्बन मोनोऑक्साइड जो कि एक खतरनाक गैस है, जहरीली गैस है जिसे दम घोटू या गला घोटू गैस भी कहते हैं। यहाँ जो सल्फर डाइऑक्साइड गैस है जो अम्ल वर्षा के लिए जिम्मेदार होता है। यहाँ पर एच सी एल अम्ल दिया होता है, हाइड्रोक्लोरिक अम्ल दिया होता है, वो भी हमारे अम्ल वर्षा के लिए जिम्मेदार होता है, लेकिन ऑप्शन में वो नहीं है, इसलिए यहाँ पर हमें सल्फर डाइऑक्साइड गैस लगाना होगा। अगला क्वेश्चन देखेंगे, क्वेश्चन नंबर सत्ताईस, शोर को मापने की इकाई क्या है? शोर को मापने की इकाई जो है ध्वनि को मापने की इकाई माना जाएगा, इसलिए यहाँ पर जो ऑप्शन नंबर एक है डेसिबल, जो शोर को मापने की एक इकाई है। अब अगले क्वेश्चन पे हम चलेंगे, क्वेश्चन नंबर अट्ठाईस। अट्ठाईस नंबर क्वेश्चन देखेंगे, सबसे अधिक हानिकारक प्रदूषक है। सबसे हानिकारक प्रदूषक यहाँ पर ऑप्शन में दिया हवा नहीं है, रसायनों द्वारा हो सकता है, शोर द्वारा भी हो सकता है, लेकिन जो ऑप्शन नंबर चौथा है रेडियोधर्मी पदार्थ, जो कि सबसे हानिकारक प्रदूषण है, इसलिए ऑप्शन नंबर चौथा सही हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर उनतीस देखेंगे, निम्नलिखित में कौन सा निम्नीकरण पदार्थ है? कागज, यू, एल्युमिनियम के डिब्बे, डीडीटी, प्लास्टिक। इसमें जो एल्युमिनियम के डिब्बे पहला ऑप्शन, दूसरा ऑप्शन डीडीटी, तीसरा ऑप्शन कागज, चौथा ऑप्शन प्लास्टिक। इसमें जो ऑप्शन नंबर तीसरा है वो सही हो जाएगा, कागज निम्नीकरण पदार्थ में। अब देखेंगे क्वेश्चन नंबर तीस, एक ही मिट्टी में वर्ष दर वर्ष एक फसल लगाने को कहते हैं फसल चक्र, मोनोकल्चर, फसल यू, शिल्पी कल्चर, कोई नहीं है। यहाँ पर पहला ऑप्शन दिया है फसल चक्र, मोनोकल्चर फसल, सिल्वीकल्चर, कोई नहीं। यहाँ पर जो मोनोकल्चर है, मोनोकल्चर हमारा ऑप्शन सही होगा। एक ही मिट्टी में वर्ष दर वर्ष एक फसल लगाने को कहते हैं, वो क्या कहते हैं? मोनोकल्चर। जब हर एक वर्ष एक ही फसल लगेगी तो उसे क्या कहते हैं? मोनोकल्चर फसल। ऐसे फसल को हम मोनोकल्चर फसल कहते हैं। ठीक है, आज हम तीसरी क्वेश्चन तक करते हैं, आगे आगे की क्वेश्चन हम करेंगे। उससे पहले हम पर्यावरण की थ्योरी की क्लास लगेगी। जो नए हैं वो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को दबाएं, जिससे कि आपके पास वीडियो नोटिफिकेशन पहुंचता रहे। Thank you for watching.